अब यहाँ पर मैं तुम्हें limits की कुछ प्रॉपर्टीज़ बताना चाहूँगा, लेकिन उन प्रॉपर्टीज़ को हम अभी प्रूव नहीं करेंगे। अभी हम बस देखेंगे कि ये हैं क्या, फिर हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे इनके, और फिर बाद में जब हम limits को थोड़ा और ढंग से पढ़ लेंगे, जब हम limits की फॉर्मल डेफिनेशन पढ़ लेंगे, जो इसकी एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन होती है, जब हम ये सब पढ़ लेंगे तब हम वापस आकर इनके प्रूफ्स के बारे में सोच सकते हैं। तो अगर हम शुरू करें तो मान लेते हैं हमारे दो functions हैं, एक है मेरा एफ एक्स और एक है मेरा जी एक्स। ये मेरे दो functions हैं और किसी एक पॉइंट पे मैं इन दोनों की लिमिट निकालने की कोशिश कर रहा हूँ और मान लेते हैं कि इन दोनों की लिमिट एग्जिस्ट करती है। जैसे अगर मान लें कि इसकी limit, limit x tends to या x अप्रोचेज सी, सी मेरा एक पॉइंट है जिस पर मैं इसकी लिमिट निकालना चाह रहा हूँ। लिमिट x अप्रोचेज सी, इसकी वैल्यू है मेरी, इसकी वैल्यू है एल, और इस फंक्शन में ये जो जी एक्स है, यहाँ पर अगर मैं लिखूँ limit x approaches c g x, इसकी वैल्यू है मेरे पास, इसकी वैल्यू है मेरे पास एम। यानी कि मेरे पास दो limits हैं, एफ एक्स की लिमिट है एल और जी एक्स की लिमिट है एम। अब ये तो हुआ इन दोनों functions को अलग अलग देखना। अगर मैं कुछ ऐसा लिखूं जिसमें मुझे इन दोनों functions को साथ में लिखना पड़े, अगर कुछ ऐसा हो जाए जैसे मान लेते हैं f x plus g x, अगर ये दोनों functions ऐड हो जाएं या मल्टीप्लाई हो जाएं या डिवाइड हो जाएं, तो मेरी लिमिट पे क्या फ़र्क पड़ेगा, चलो देखते हैं। शुरू करते हैं f x plus g x से। मान लेते हैं मेरा क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, limit x approaches c f x plus g x. मुझे इन दोनों को मिला के या इन दोनों को ऐड करके एक फंक्शन बना हुआ है, उसकी लिमिट निकालनी है x अप्रोचेस सी पे। तो हमारी इंट्यूशन ये कहती है कि लिमिट x अप्रोचेस सी पे जो एफ एक्स के साथ हो रहा है और जो जी एक्स के साथ हो रहा है वो अलग अलग निकालो और दोनों ऐड कर दो, और यही इसकी प्रॉपर्टी भी है। ये बराबर हो जाती है limit x approaches c f x plus limit x approaches c g x. हम इन दोनों को अलग अलग देख सकते हैं, इनकी लिमिट निकाल के ऐड कर सकते हैं। इसकी वैल्यू हो जाती है मेरी एल और इसकी वैल्यू हो जाती है मेरी एम। इसको मैं ठीक से लिखता हूँ एम। तो यानी कि जो मेरी लिमिट है वो बराबर हो जाएगी एल प्लस एम के। F x plus g x की लिमिट हो जाएगी एल प्लस एम। वैसे ही अगर यहाँ पर माइनस साइन लगा होता, मैं यहीं पर लिख देता हूँ, अगर इसी क्वेश्चन में यहाँ पर एक माइनस साइन लगा होता तो मैं यही माइनस साइन यहाँ पर लगाता और यही माइनस साइन यहाँ पर भी लगाता। तो जब मैं डिफरेंस ले रहा हूँ तो मैं लिमिट का डिफरेंस लूंगा और जब मैं सम ले रहा हूँ तो मैं लिमिट का सम लूंगा। प्लस माइनस तो ठीक है, मल्टीप्लाई में क्या करेंगे अब, चलो देखते हैं। अगर मैं लिमिट निकालूं, मान लेते हैं मैं लिमिट निकाल रहा हूं limit x approaches c f x multiplied by g x.
ये दोनों functions मल्टीप्लाई हो रहे हैं और फिर मुझे उसकी लिमिट निकालनी है। तो अगर तुम्हें लग रहा है कि इनकी limits भी मल्टीप्लाई हो जाएंगी तो तुम्हारा अंदाज़ा बिल्कुल ठीक है। इसकी वैल्यू हो जाएगी, ये बराबर हो जाएगा limit x approaches c f x, यानी कि एफ एक्स की लिमिट निकालो और उसको मल्टीप्लाई कर दो limit x approaches c g x से, यानी कि उसको मल्टीप्लाई कर दो जी एक्स के लिमिट से। अब हमने मान रखा है कि इसकी लिमिट है मेरी एल और इसकी लिमिट है मेरी एम, तो इसकी value f x times g x जब हम लेते हैं तो इसकी वैल्यू हो जाती है, ये बराबर हो जाता है L times M, L multiplied by M. अब देखते हैं डिवाइड में क्या होता है। मान लेते हैं हमें निकालना है limit x approaches c f x divided by g x. अब क्योंकि यहाँ पर functions डिवाइड हो गए हैं तो इनकी limits भी डिवाइड हो जाएंगी। इसकी वैल्यू हो जाएगी, ये हो जाएगा limit x approaches c f x divided by limit x approaches c g x के। अब इसकी वैल्यू हो जाएगी, क्योंकि एफ एक्स की लिमिट है मेरी एल, ये है मेरी वैल्यू एल और ये है मेरी, मेरी वैल्यू एम, तो ये जो हो जाएगा ये है एल अपॉन एम। अब जब भी डिनोमिनेटर की बात करते हैं, जब भी हम फ्रैक्शंस की बात करते हैं, तो हमें एक चीज़ का ध्यान रखना होगा कि ये एम की वैल्यू ज़ीरो नहीं होनी चाहिए। अगर मेरी एम की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी तो ये हो जाएगा एल अपॉन ज़ीरो, और किसी भी चीज़ को अगर मैं ज़ीरो से डिवाइड करूँगा तो वो नॉट डिफाइंड हो जाएगा। आगे जब हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो हम इसके बारे में थोड़ा और जान पाएंगे। अभी के लिए मैं यहाँ पर बस लिख देता हूँ m is not equal to zero. तो प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड देख लिया, तो चलो पावर्स भी देख लेते हैं। मैं थोड़ी सी और जगह बनाता हूँ। मान लेते हैं हमें निकालना है limit x approaches c f x, इसकी पावर हो जाएगी जी एक्स, इसकी लिमिट मुझे निकालनी है। तो ये हो जाएगा, इसकी वैल्यू हो जाएगी मेरी limit x approaches c f x, इसकी पावर में limit x approaches c g x, और ये मेरा बराबर हो जाएगा, क्योंकि एफ एक्स की लिमिट है मेरी एल और जी एक्स की लिमिट है मेरी एम, तो ये बराबर हो जाएगा L raise to the power m के। तो यहाँ पर हम एक पैटर्न देख सकते हैं, जिस वेरिएबल की हम बात कर रहे हैं, जैसे यहाँ पर एक्स है, हमने बोला है कि एक्स अप्रोच कर रहा है सी को। तो इस लिमिट का काम यह है कि जहाँ पर भी ये फंक्शन दिखे मुझे, जहाँ पर भी मुझे ये वेरिएबल दिखे, ये लिमिट वहाँ जाके कूद के बैठ जाती है। अगर ये मल्टीप्लाई हो रहे होते हैं तो ये इन दोनों के पास चली जाती है, डिवाइड में दोनों के पास चली जाती है, और यहाँ पर तो पावर के पास भी ये दोनों में चली गई। ये लिमिट यहाँ से उठ के पहले यहाँ पर आई, इसने एफ एक्स से बात की, फिर इसको लगा कि इसकी पावर भी, भी एक्स है, तो ये लिमिट चढ़ के ऊपर भी आ गई, इसने जी एक्स से भी बात कर ली। तो जहाँ भी मुझे एक्स दिखेगा पूरे इस फंक्शन में, वहाँ पर ये लिमिट जा सकती है। लेकिन जहाँ पर एक्स नहीं दिखेगा उसका क्या? मान लेते हैं हमारा क्वेश्चन होता, मान लेते हैं हमारा क्वेश्चन कुछ इस तरह से होता, limit x approaches c k times f x, और के मेरा एक कांस्टेंट होता।
तो लिमिट बोलती कि ये के तो कांस्टेंट ही रहेगा, x की वैल्यू c को अप्रोच कर रही हो या d को अप्रोच कर रही हो, इस k पे तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं। तो लिमिट इससे बात करना पसंद नहीं करेगी। लिमिट इसको बाईपास करके लिमिट इस सीधा एफ एक्स से बात करेगी। इसकी वैल्यू हो जाएगी, ये k मेरा ऐसे ही खड़ा रहेगा, लिमिट जाती है एफ एक्स के पास, ये हो जाएगा k times limit x approaches c f x, और इसकी वैल्यू इसकी वैल्यू हमें पता ही है एल के बराबर है, तो इसकी लिमिट हो जाएगी, इसकी लिमिट हो जाएगी k टाइम्स एल। और यही चीज़ हम पावर में भी देख सकते हैं। अगर मेरी पावर यहाँ पर एक कांस्टेंट होती, जैसे मान लेते हैं, मान लेते हैं मुझे निकालना है limit x approaches c f x की पावर, अब इसकी पावर में हम एक कांस्टेंट डालेंगे, मान लेते हैं कांस्टेंट है वो आर, चलो इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देते हैं, मान लेते हैं कांस्टेंट है आर अपॉन एस। अब इसकी लिमिट क्या होगी? वेल, इसकी लिमिट हो जाएगी, ये है limit x approaches c f x, limit ने एफ एक्स से बात कर ली, लेकिन क्योंकि इसकी पावर कांस्टेंट है तो वो ऐसी की ऐसी रही, इसकी पावर हो जाएगी आर बाई एस और इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये लिमिट मेरी एल के बराबर है, इसका आंसर हो जाएगा एल की पावर आर बाई एस। और इसका उल्टा भी सही है। मान लेते हैं मेरा क्वेश्चन इस तरह से होता, लिमिट एक्स अप्रोचेस सी, मेरा कोई कांस्टेंट होता के, इसकी पावर में मेरा फंक्शन होता एफ एक्स, के मेरा एक कांस्टेंट है और जो पावर है वो है फंक्शन ऑफ एक्स। अब लिमिट एक्स की है तो वो फंक्शन ऑफ एक्स से ही बात करेगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी, ये हो जाएगा के की पावर, के की power limit x approaches c f x, मेरी लिमिट यहाँ पर पावर में चढ़ जाएगी, और क्योंकि इसकी वैल्यू एल के बराबर है, ये हो जाएगा मेरा, ये बराबर हो जाएगा के की पावर, के की पावर जो मेरी लिमिट है इसकी, इसकी वैल्यू एल है, तो ये हो जाएगा के की पावर एल। और इसी तरह हम इसके बहुत सारे फॉर्मूले देख सकते हैं, लेकिन मेरा काम ये नहीं है कि मैं तुम्हें इन फॉर्मूलों को याद करवाऊँ, मेरा काम ये है कि मैं तुम्हें समझाऊं कि यहाँ पर हो क्या रहा है। यहाँ पर बस इतना सा हो रहा है कि जो मेरा वेरिएबल सी के पास पहुँचने की कोशिश कर रहा है, जो एक्स है, ये वाली जो लिमिट है ये सिर्फ उन्हीं लोगों से बात करेगी जिन्हें फ़र्क पड़ता है इस एक्स से, यानी कि जहाँ पर भी मुझे फंक्शन मिलेगा एक्स का, मेरी लिमिट सीधा वहाँ पर जाके उस फंक्शन से बात करेगी, चाहे वो फंक्शन न्यूमरेटर में हो, डिनोमिनेटर में हो, पावर में हो या फिर कहीं और। अब इसे ख़त्म करने से पहले मैं एक आखिरी लिमिट और लिख देता हूँ। एक आखिरी लिमिट जो मेरे दिमाग में आ रही है मैं उसे भी लिख देता हूँ। ये लिमिट है कंपोजिट फंक्शंस की, मैं लिखता हूँ कंपोजिट फंक्शंस, और इसमें क्या करेंगे, मान लेते हैं मेरा एक नया फंक्शन है h, y equals to h of x, और मुझे लिमिट निकालनी है, मुझे लिमिट निकालनी है limit x approaches c H of f of x यानी कि इसको अगर मैं विजुअलाइज करने की कोशिश करूँ तो ये मेरा कंपोजिट फ़ंक्शन है। सबसे पहले मेरा x उठ के f से बात करता है, ये मेरा f है। यहाँ से जो मेरा आउटपुट निकलता है, ये हो जाता है मेरा fx ये बात करता है जाके h से, ये बात करता है h से, और यहाँ से जो मेरा आउटपुट निकलता है, ये हो जाता है h of f of x। मुझे निकालना है, जब मेरा x c को अप्रोच कर रहा होगा तो ये h of f of x किसको अप्रोच कर रहा होगा। अब यहाँ पर कहानी थोड़ी सी इंटरेस्टिंग है। मेरी लिमिट ने देखा कि इस h के अंदर एक फ़ंक्शन है f जो x का है तो मेरी लिमिट कूद के f के पास चली गई। इसकी वैल्यू हो गई h of, क्योंकि h में मेरा एक फ़ंक्शन f है तो इसकी वैल्यू हो गई h of limit x approaches c f of x। और ये चीज़ हमें पता है L के बराबर है, क्योंकि ये चीज़ मुझे पता है L के बराबर है तो मेरी लिमिट की वैल्यू हो गई, ये हो गया h of L, h of L। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि इसका जो आंसर है, इसमें मैंने लिमिट नहीं लिख रखी। मैंने यहाँ पर इसके लेफ़्ट में नहीं लिखा हुआ लिमिट x अप्रोचेस सी तो क्या होगा, क्योंकि हम पहले ही देख चुके हैं कि लिमिट x अप्रोचेस सी क्या हो रहा है। जब x मेरा c के पास जा रहा है तो मेरा फ़ंक्शन L को अप्रोच कर रहा है, और L मेरे इस फ़ंक्शन fx की लिमिट है, ये मेरा इनपुट है h में। H को फ़र्क नहीं पड़ रहा कि x के पास क्या हो रहा है। H तो सीधे से बोल रहा है कि लाओ मुझे किसकी वैल्यू निकालनी है। हम बोल रहे हैं भाई L की वैल्यू निकाल दो। यहाँ पर जो इनपुट है वो है L, और ये एग्जैक्ट वैल्यू L जब h में जाती है तो h बोलता है कि इसका आउटपुट आ गया h of L। H को फ़र्क नहीं पड़ता कि ये L मैंने दिया इसको या तुमने दिया इसको या फिर इस लिमिट के तामझाम ने दिया है। बस h को इतना फ़र्क पड़ता है कि जो मेरा इनपुट है मैं उसका एक आउटपुट निकाल के दूं तुम्हें। तो यहाँ पर इसका आउटपुट हो जाएगा h of L, ना कि, जो कि एक कॉमन मिस्टेक है, कुछ लोग इसको लिखते हैं limit x approaches c h of L। इसका कोई मतलब नहीं है। जब हम h of L निकाल रहे हैं तो इसमें x का हमारा कोई लेना देना नहीं है। और अगर तुम मेरी बात से सहमत नहीं हो या फिर तुम्हें अभी थोड़ी सी कंफ्यूजन हो रही है इस टॉपिक पे, तो मैं चाहूँगा कि तुम थोड़ा सा इंतजार करो। हम आने वाले कुछ क्वेश्चंस में इस चीज़ को थोड़ा और ढंग से समझने की कोशिश करेंगे, और मैं उम्मीद करता हूँ कि उन एग्जाम्पल्स को समझने के बाद तुम्हें इस कंसेप्ट में कोई दिक्कत नहीं रहेगी।